विराट कोहली की रॉयल चालेंजर्स बैंगलोर ने किंग सिलेवन पंजाब को दस्वे केट से हराकर शानदार जीत दर्ज की है इस जीत के साथ ही रॉयल चालेंजर्स बैंगलोर की टीम के प्ले ओप में बने रहने की उम्मीद भी बरकरार है आईपी एल सीजन ग्यारव में रॉयल चालेंजर्स बैंगलोर ने किंग सिलेवन को दस्वे केट से करारी शिक्सरत दी है इस जीत में बैंगलोर के गेंद बाजों का आहम योग मदान रहा पंजाब के टीम पहले बल्ले बाजी करते हुए 88 रनों पर ही ओईल आउट हो गई थी जिसके बाद विराट और पार्थेव ने 89 रनों के छोटे लक्षिका पीछा करते हुए 9 ओवर में ही RCB को मैच जीता दिया विराट कोहली और पार्थेव पटेल ने RCB को तुफानी शुरूआ दिलाई दोनों बल्लेबाजों ने तेजी से बल्लेबाजी करने उत्री पंजाब की टीम केवल 88 रनों पर ही ओईल आउट हो गई थी पंजाब की तरह से कोई भी बल्लेबाज टिक कर बल्लेबाजी नहीं कर सका था किंग्स इलेवन पंजाब की टीम को राय रेल चालेंजर्स बेंगलूरू के गेंद वाजो ने 88 रनों पर धेर कर दिया उमेश यादव ने चार ओवर में 23 रन देकर टीन विकेट जटके पंजाब की तरफ से आरोन फिंच ने 26 रनों की सरवादे पारी खेली